नमस्कार दोस्तों, 12 सितंबर 2020 के करंट अफेयर्स डिस्कशन में आपका स्वागत है। देखेंगे आज कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट न्यूज़ें हैं। ओके, आगे बढ़ने से पहले वही बातें, आप पीडीएफ को टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। मुझसे जुड़ने के लिए आप इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए चैनल मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे पहली न्यूज़ निकल के आ रही है, India China agree on 5 point action plan. आपको पता है इंडिया के एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर और चाइना के एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर मिले मॉस्को में, रात तक बैठ के बातचीत की, 5 पॉइंट पे बातचीत निकल के आई। एक्चुअली में जितना मुझे समझ में आ रहा है पढ़ के, कुछ भी खास निकल के आ नहीं रहा है। इस 5 पॉइंट्स में यह बोला गया है कि जो नरेंद्र मोदी साहब ने और जी जिनपिंग ने आपस में बैठ के बात की थी कि not allowing differences to become disputes, ठीक है, तो हम लोग अपने डिफरेंसेस को डिस्प्यूट्स नहीं बनने देंगे, जल्दी से डिसएंगेज कर लेंगे, abiding by existing India China border protocols and avoiding escalatory action. फिर डायलॉग बिटवीन स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव्स चालू रहेगा, working towards new confidence building measures. ये जो 5 पॉइंट दिए गए ना, इन कहीं पे भी 5 पॉइंट में वो इशू सीधे सीधे रिजॉल्व नहीं हो रहा है जिसके ऊपर इंडिया चाइना की अभी की लड़ाई चल रही है, और वो है स्टेटस को को रेस्टोर करना। अप्रैल में जो स्टेटस को था उसको रेस्टोर करिए, उसके ऊपर कहीं सीधी सीधी बातचीत होती नजर नहीं आ रही। अब यहां पे डिसएंगेजिंग क्विकली बोला है, लेकिन चाइना किस तरीके से डिसएंगेज कर रहा है? चाइना बोल रहा है कि अभी जहां पे रुके हैं वहां से हम भी पीछे जाते हैं, आप भी पीछे जाओ। अभी उसमें तो इंडिया का नुकसान है, वो तो इंडिया कर नहीं सकता, और चाइना ये चाहता है। ओके, फिर वही सब बोल बच्चन बातें कि बॉर्डर ट्रूप्स दोनों साइड के डायलॉग से बात करेंगे, क्विकली डिसएंगेज करेंगे। इनफैक्ट हमारे जो बॉर्डर ट्रूप्स हैं, जो हमारी देश की फोर्सेस को बचाने के लिए लड़ते हैं, काला टॉप की पहाड़ियों में चढ़ के चाइना को आगे आने से रोक दिया। चाइना क्या बोलता है कि इनको पनिश करो, मतलब हम हमारे ही ट्रूप्स को जो हमारे ही लिए लड़ रहे हैं उनको हम पनिश करें। तो इस तरीके की ये बातें करते हैं। तो बोल बच्चन टाइप की बातें हुई हैं, 5 पॉइंट से पांचों बोल बच्चन हैं, इनमें कुछ होगा इस बात के चांसेस काफी कम लग रहे हैं। ग्राउंड लेवल पे सिचुएशन जब तक सॉल्व नहीं होती तब तक कुछ भी होने वाला नहीं है। और उस ग्राउंड लेवल की सिचुएशन ने चाइना ने साफ-साफ बोल दिया है कि हम अपना एक भी इंच नहीं देंगे, और उनके हिसाब से वो जहां तक आके बैठे हैं वो उनके इंचों में आता है। तो जब तक वो पीछे नहीं जाएंगे तब तक या तो इंडिया कॉम्प्रोमाइज करे, ठीक है, या फिर इंडिया उनके सामने, मतलब या तो उनके यहाँ कॉम्प्रोमाइज करके घुटने टेक दे या फिर लड़ाई लड़े। तो चीजें काफी मुश्किल होती नजर आ रही हैं। जो सिचुएशन है पैंगोंग सो के आसपास बहुत ज्यादा टेंस है। अभी क्या होता है ये तो समय ही बताएगा। जनरल स्टडीज पेपर 3 में चीज आपको काम आएगी। आगे चलते हैं, जम्मू एंड कश्मीर की बात की जाए तो जम्मू एंड कश्मीर में एक नया सिस्टम खोला गया है जिसका नाम है Jammu and Kashmir integrated grievance redressal and monitoring system, JKI grams. जैसे सीपी ग्राम होता है ना, वैसे जेकेआई ग्राम यहाँ खोला गया है। क्या मतलब है कि भैया इंटरफेस लाया जाएगा पब्लिक के बीच में और ऑफिशियल्स के बीच में, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के बीच में, ताकि गवर्नेंस इश्यूज से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम हो रही है स्टेट के लोगों को, सॉरी यूनियन टेरिटरी के लोगों को, इनको सॉल्व किया जा सके।
ग्रीवेंस रिड्रेसल जरूरी है, जो लोगों को प्रॉब्लम है, लोग अपनी प्रॉब्लम लेके सरकार के पास आए और सरकार उनको गुड गवर्नेंस देगी, ये बात यहाँ पे बोली गई। तो मनोज सिन्हा जी ने बोला है कि हम लोग मिशन लेवल पे इस जेकेआई ग्राम्स को लेके चलेंगे ताकि लोगों की परेशानी को हम लोग सॉल्व कर सकें। जितना कुछ भी रिफॉर्म हमें करना पड़े, जो कुछ भी हमें ग्राउंड पे करना पड़े लोगों की सिचुएशन को सुधारने के लिए, वो हम करेंगे। ऐसा किसने बोला है? मनोज सिन्हा जी ने बोला है, जो कि लेफ्टिनेंट गवर्नर है जम्मू एंड कश्मीर में। इनका नाम याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, किसी भी वन लाइनर पीसेस के एग्जाम में पूछा जा सकता है। फिर भैया FCRA की नॉड मिल गई है पीएम केयर्स को, फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट। मैं बहुत बेसिक आपको इसका बताता हूं, पूरी कहानी आप बाद में पढ़ लेना, पीडीएफ अवेलेबल करा दूंगा। देखिए फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट में वो रेगुलेशंस लिखे हुए हैं कि मान लीजिए कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है इंडिया में, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, अगर उस ऑर्गेनाइजेशन को बाहर का पैसा चाहिए, फॉरेन डोनेशंस चाहिए, तो उस फॉरेन डोनेशंस को लेने के लिए फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट के सारे प्रोविजंस लागू होंगे। ओके, अभी पीएम केयर्स फंड बना, पीएम केयर्स फंड में कोरोना से लड़ने के लिए पैसा मांगा गया, लोगों ने खुले दिल से पैसे दिया, सबने अपनी एक एक सैलरी, जो लोग ज्यादा अमीर नहीं थे, मिडिल क्लास के थे, नौकरियां कर रहे थे, उन्होंने अपनी एक एक दिन की, दो दो दिन की सैलरियां दान की, लोगों ने अपनी जेबों से पैसा दान किया, सब कुछ हुआ है पीएम केयर्स फंड में। अभी पीएम केयर्स फंड को आरटीआई के एम्बिट के अंदर नहीं लेके आ पा रहे। पीएम केयर्स फंड को काफी क्रिटिसाइज किया जा रहा है, इसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो भी बना चुका हूं। पीएम केयर्स मेरे नाम के साथ सर्च मारी यूट्यूब में, आपको वीडियो मिल जाएगी। तो वहां पे first of all RTI act लागू नहीं हो रहा है, तो लोगों को यह नहीं पता चल पा रहा है कि पीएम केयर्स में कितना पैसा आया, उसका पैसा किस हिसाब से खर्च किया गया, पैसा कहां कहां से आया। तो अभी के लिए जो फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट के जो रेगुलेशंस है वो पीएम केयर्स फंड पे लागू नहीं होंगे, यानी FCRA के regulations are not applicable on PM CARES fund. PM CARES fund is exempted from the provisions of FCRA, मतलब पीएम केयर्स में फॉरेन डोनेशंस आ सकती हैं। अभी देखो यहां पे चीजें क्या लिखी हुई हैं, प्रॉब्लम क्या आ रही है। प्रॉब्लम ये आ रही है दोस्तों कि देखिए 30 जनवरी 2020 को होम मिनिस्ट्री ने एक सर्कुलर इशू किया था। ध्यान दीजिएगा, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं। 30 जनवरी 2020 को होम मिनिस्ट्री ने एक सर्कुलर इशू किया और उन्होंने बोला इंडिया में जितने भी ऑर्गेनाइजेशन हैं जो कि पॉलिटिकल पार्टी नहीं है, ध्यान दीजिएगा, इंडिया में जितने भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो या तो किसी सेंट्रल गवर्नमेंट के एक्ट के थ्रू बने, पार्लियामेंट के एक्ट के थ्रू बने, या फिर स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के एक्ट के थ्रू बने, या किसी भी एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से बने हो, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर से बने हो, वो सेंट्रल गवर्नमेंट का भी हो सकता है, स्टेट गवर्नमेंट का भी हो सकता है। वो बॉडीज जो पार्लियामेंट से बनाई हो, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली ने बनाई हो, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर से बनी हो, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से बनी हो, चाहे सेंटर के चाहे स्टेट के, और वो बॉडी को पूरी तरीके से वो गवर्नमेंट ओन करती हो, और उसके अकाउंट्स को ऑडिट करता हो कैग, तो उसके एफ, उसके ऊपर FCRA के रेगुलेशंस नहीं लगेंगे। तो समझिए, ये मैं आपको 30 जनवरी 2020 की बात बता रहा हूं, फिर से सुनिए। अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन इंडिया में बना है जिसको सेंट्रल गवर्नमेंट ओन करती है, स्टेट गवर्नमेंट ओन करती है, वो ऑर्गेनाइजेशन चाहे किसी एक्ट को पास करा के बनाया हो, चाहे किसी एक्ट को ना पास करा के बनाया हो, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के थ्रू बना दिया गया। एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के थ्रू चीजें क्या बनती है, नीति आयोग एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के थ्रू बनाया। इससे पहले जो प्लानिंग कमीशन था एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के थ्रू बनाया। एग्जीक्यूटिव ऑर्डर मतलब जो रूलिंग क्लास है, जो गवर्नमेंट है, उसने अपने मन से कोई ऑर्गेनाइजेशन बना दिया, गवर्नमेंट बना सकती है, ताकतवर होती है। अभी ऐसा कोई ऑर्गेनाइजेशन बना है जिसके ऊपर केवल सेंट्रल गवर्नमेंट का कंट्रोल है, जिसके ऊपर केवल स्टेट गवर्नमेंट का कंट्रोल है, उसके अकाउंट्स को कौन ऑडिट करता है, कैग ऑडिट करता है या कैग की कोई एजेंसी ऑडिट करती है, तो उसके ऊपर FCRA के रेगुलेशंस लागू नहीं होंगे। ये 30 जनवरी 2020 को नोटिफिकेशन आया और इस नोटिफिकेशन को ज्यादा अपोज नहीं किया गया, क्योंकि भले ही आपने FCRA के प्रोविजंस ना लगाए हो, बट कैग तो ऑडिट कर रहा है ना। कैग एक इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस है, तो अगर कैग किसी चीज को देख रहा है तो लोग निश्चिंत हो सकते हैं कि हाँ भाई, इसमें जो भी पैसा आएगा वो ठीक से खर्चा होगा, क्योंकि उसका ऑडिट कैग कर रहा है। तो सरकार भी, सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट खर्चा करते वक्त याद रखेगी, डरेगी कि कैग ऑडिट करेगा। अभी पीएम केयर्स फंड में सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि पीएम केयर्स फंड को FCRA के रेगुलेशन से हटा दिया गया है, यानी पीएम केयर्स फंड में बाहर से कितना पैसा आ सकता है उसके ऊपर FCRA के प्रोविजंस नहीं लगेंगे। लेकिन पीएम केयर्स फंड का ऑडिट कैग थोड़ी ना कर रहा है, पीएम केयर्स फंड का ऑडिट तो एक थर्ड पार्टी कर रहा है और वो थर्ड पार्टी कैग नहीं है। तो यहां पे सवाल ये उठाया जा रहा है कि पहली बात तो पीएम केयर्स फंड को एक इंडिपेंडेंट ऑडिटर ऑडिट कर रहा है, कैग ऑडिट नहीं कर रहा है। कैग एक इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिसर है, जो दूसरा इंडिपेंडेंट ऑडिटर है उसके डिसीजन को इन्फ्लुएंस किया जा सकता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल एक ऐसा फंड जिसकी ऑडिटिंग कैग नहीं कर रहा है और उसको आपने FCRA से भी एग्जेम्प्ट कर दिया, ये सही नहीं है। इस बात पे बहुत निंदा करी जा रही है यहां पे। तो भैया पीएम केयर्स के चलते सरकार बहुत समय से कटघरे में है। पीएम केयर्स है क्या दोस्तों? तो देखिए, ये एक पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट है जिसको रजिस्ट्रेशन एक्ट 1908 के अंदर बनाया गया है। इसके जो ट्रस्टीज हैं उसमें प्राइम मिनिस्टर हैं, होम मिनिस्टर हैं, फाइनेंस मिनिस्टर हैं। तो चूंकि इतने इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिसेज, हालांकि कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस नहीं बोलना चाहिए, लेकिन हमारी सरकार को तो यही चलाते हैं ना, तो अगर ये लोग इसके ट्रस्टीज हैं तो ऑब्वियस सी बात है लोगों को पता चलना चाहिए कि कितना पैसा आया, कितना खर्चा हुआ, कहां खर्चा हुआ, कैसे पैसा आया। तो कैग ऑडिट भी नहीं कर रहा है, ऑडिट इंडिपेंडेंट ऑडिटर कर रहा है। उस इंडिपेंडेंट ऑडिटर की रिपोर्ट छपेगी कि नहीं छपेगी ये भी पता नहीं है, तो इसलिए इसकी निंदा की जा रही। और प्लस कैग ऑडिट अगर कर रहा होता और FCRA के प्रोविजन से आपने एग्जेम्प्ट किया होता तो लोग ना बोलते। अभी आप कैग का ऑडिट भी नहीं कर रहे हो, आरटीआई एक्ट के अंदर भी इसको लेके नहीं आ रहे हो। अच्छा एक और बात, इसको ये PM cares fund central act या स्टेट एक्ट के थ्रू नहीं बना है, तो ये बोला जा रहा है कि this is not a public authority under RTI. Right to information act में आप सवाल तब पूछ सकते हो जब आप किसी पब्लिक अथॉरिटी से सवाल पूछ रहे हो।
जब आपने सवाल पब्लिक अथॉरिटी से नहीं पूछा तो वो आरटीआई एक्ट के अंदर नहीं आएगा, तो किसी प्राइवेट बॉडी से आप सवाल नहीं पूछ सकते। अभी ये बोला जा रहा है कि जो PM cares fund है ये ना सेंट्रल एक्ट से बना है ना स्टेट एक्ट से बना है, तो इसके लिए सवाल नहीं पूछा जा सकता। So this is not under the ambit of RTI. अब सारा बवाल इसलिए मचा है दोस्तों कि जब PM cares fund बचा था ना, लोगों ने दिल खोल के पैसा इसमें डोनेट किया था, बहुत सारे लोगों ने अपनी सेविंग्स को इसमें डोनेट किया था। अब वो लोग तो पूछेंगे ना कि हमने पैसा दिया तो पैसा गया कहाँ, आपने पैसा मांगा, अकाउंट में पैसा डाला, वो पैसा गया कहाँ? तो इसलिए सरकार को इसमें कटघरे में लिया जा रहा है। अब जो भी होगा वो समय पे पता चलेगा। फिर यहाँ पे एक न्यूज निकल के आ रही, fees must for forest use, mines ministry told. देखिए, एनवायरमेंट मिनिस्ट्री की एक एक्सपर्ट एडवाइजरी कमेटी बनी है। एनवायरमेंट मिनिस्ट्री की इस एक्सपर्ट एडवाइजरी कमेटी को मिनिस्ट्री ऑफ माइंस ने रिक्वेस्ट की है कि भाई ये जो प्रोस्पेक्टर्स होते हैं, जो एक्सप्लोरेटरी बोर होल्स खोजते हैं फॉरेस्ट में, मैं आपको समझाता हूं क्या है। प्रोस्पेक्टर्स क्या होते हैं। प्रोस्पेक्टर्स वो लोग होते हैं दोस्तों जो कि मिनरल्स को ढूंढते हैं फॉरेस्ट में जाके। वो लोग क्या है, बड़े-बड़े साइंटिफिक इक्विपमेंट्स ले लेंगे, फॉरेस्ट में घूमते रहेंगे, अलग-अलग जगह पे जाके वो फॉरेस्ट के इक्विपमेंट से ये पता करने की कोशिश करेंगे कि यहाँ पे नेचुरल रिसोर्सेज है क्या, यहाँ कोयला है क्या। मान लीजिए उनको कहीं कोयला मिलता है, उनको लगता है कि कहीं पे कोयला है, तो जिस जगह पे उनको लग रहा है कि कोयला है वहां पे वो सारे के सारे जंगल को उड़ा देंगे और खोद के देखेंगे कि कोयला निकला कि नहीं निकला। अभी इस एक्सप्लोरेटरी प्रोसेस में, इस एक्सप्लोरेटरी बोर होल को खोदने में भी काफी सारे फॉरेस्ट का नुकसान हो जाता है। तो ये बोला जा रहा है कि ये जो प्रोस्पेक्टर्स हैं, ये जो नेचुरल रिसोर्सेज को ढूंढते हैं और फॉरेस्ट को खोदते हैं, उसके चक्कर में इनसे जो फीस मांगी जाती है वो फीस इनसे ना चार्ज की जाए। अभी ये जो फीस मांगी जाती है ये नेट प्रेजेंट वैल्यू के आधार पर मांगी जाती है। ये नेट प्रेजेंट वैल्यू क्या है? ये एक मॉनेटरी आइडिया है। किस चीज का मॉनेटरी आइडिया? कि जिस फॉरेस्ट लैंड को आपने तबाह कर दिया उस मिनरल रिसोर्स को खोदने के लिए, उस फॉरेस्ट लैंड की क्या वैल्यू थी, including its ecological value and monetary value, और उस वैल्यू के हिसाब से पैसा देना पड़ेगा इन प्रोस्पेक्टर्स को। तो माइंस मिनिस्ट्री यही बोल रही है कि भाई ये जो प्रोस्पेक्टर्स हैं ये मिनरल ढूंढ रहे हैं, तो मिनरल्स ढूंढने के दौरान अगर ये किसी फॉरेस्ट को तबाह करते हैं, गड्ढे खोद के मिनरल्स ढूंढते हैं, तो उसका पैसा इनको देना पड़ेगा। ये किसने बोला? सुप्रीम कोर्ट ने बोला। तो द सुप्रीम कोर्ट मैंडेट्स, देखिए यहां पे लिखा हुआ है, the Supreme Court mandates this must be paid by those who use forest land for non forestry purpose. यानी कि अगर कोई प्रोस्पेक्टर आया है और इंडस्ट्रियल पर्पसेस के लिए फॉरेस्ट को खोद रहा है, किसी भी चीज को कर रहा है, तो उसको पैसा देना पड़ेगा नेट प्रेजेंट वैल्यू के हिसाब से। इस पैसे को माफ करने की बात करी है किसने? मिनिस्ट्री ऑफ माइंस ने। किसको रिक्वेस्ट की है? एक्सपर्ट एडवाइस कमेटी को, जो कि एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ने बनवाई है। इसके बदले में एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ने क्या जवाब दिया कि देखिए पैसा तो देना पड़ेगा, क्योंकि ये जो फीस है ना, ये फीस इंपोज की है सुप्रीम कोर्ट ने, और सुप्रीम कोर्ट द्वारा इंपोज की गई फीस को हम लोग नहीं हटा सकते, वो सुप्रीम कोर्ट ही हटा सकता है। तो अगर आपको हटवानी है तो सुप्रीम कोर्ट के पास जाइए, हम लोग इस फीस को नहीं हटा सकते। जनरल स्टडीज पेपर थ्री में ये चीज आपको काम आएगी।
फिर भैया नॉर्थ कोरिया के अंदर से एक और इंपॉर्टेंट न्यूज निकल के आ रही है दोस्तों। आप देखिए, ये आपको नॉर्थ कोरिया नजर आ रहा है और ये नॉर्थ कोरिया का साउदर्न बॉर्डर नजर आ रहा है। अभी हो क्या रहा है दोस्तों कि नॉर्थ कोरिया के और छोटा सा बॉर्डर नॉर्थ कोरिया का रशिया के साथ भी लगता है यहाँ पे। ओके, नॉर्थ कोरिया के ईस्ट में है आपका जापान सी, ओके, साउथ में आपका सियोल है, सियोल मतलब साउथ कोरिया है, साउथ कोरिया की राजधानी है सियोल, नॉर्थ कोरिया की राजधानी है प्योंगयांग। बहुत बड़ा बॉर्डर नॉर्थ कोरिया चाइना के साथ बनाता है। अभी चाइना में कोरोना वायरस फैला है। नॉर्थ कोरिया ने जैसे ही कोरोना वायरस फैलना शुरू हुआ अपने पूरे के पूरे बॉर्डर को सील कर दिया। ये जो बॉर्डर है ना इनका, ये पूरा सील कर दिया नॉर्थ कोरिया ने। अभी सील करने के बाद भी कुछ ऐसी चीजें थी दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें थी जो कि नॉर्थ कोरिया के लोगों को चाहिए होती थी और वो चाइना से आती थी। जब बॉर्डर सील हो गया वो चीजें आने बंद हो गई। जब चीजें आने बंद हो गई तो जब वो लीगल तरीके से नहीं आ पा रही तो वो इलीगल तरीके से आने लगी। किसके रास्ते? स्मगलिंग के रास्ते। अभी उस स्मगलिंग के रास्ते भाई कोरोना वायरस भी ऐसा सुनने में आ रहा है कि नॉर्थ कोरिया में एंट्री मार रहा है। तो नॉर्थ कोरिया ने यहाँ पे शूट एट साइट का ऑर्डर इशू कर दिया। नॉर्थ कोरिया ने बोल दिया कि जो लोग स्मगलिंग कर रहे हैं और इलीगली चाइना के बॉर्डर के थ्रू नॉर्थ कोरिया के अंदर दिख रहे हैं उनको सीधे सीधे गोली मार दो, ठीक है। क्योंकि नॉर्थ कोरिया के लीडर्स ये जानते हैं कि जो उनका हेल्थ सिस्टम है वो बहुत ज़्यादा फ्रेजाइल है, अगर कोरोना वायरस उनके देश में फैल गया ना तो वो संभाल नहीं पाएंगे, ठीक है। और उन्होंने चाइना के साथ अपना बॉर्डर पूरा सील कर दिया और ये बोला है कि जो भी स्मगल करके चीज़ों को अंदर लाने की कोशिश कर रहा है शूट एट साइड, सीधे गोली मार दो। ये ऑर्डर दे दिए हैं नॉर्थ कोरिया की फोर्सेस को। फिर आगे चलते हैं, EU stands united as Brexit trade talks unravel further. देखिए अब तो यहाँ पे एक ऐसा ग्रुप बनता नजर आ रहा है कि एक तरफ 27 यूरोपियन नेशन है और दूसरी तरफ है यूनाइटेड किंगडम। यूनाइटेड किंगडम ने एक विड्रॉवल एग्रीमेंट साइन किया था ब्रेग्जिट से। उस विड्रॉवल एग्रीमेंट के चलते कुछ बातें लिखी गई थी और कहा गया था कि 31 दिसंबर 2020 तक हम अपनी ब्रेग्जिट डील को पूरा फाइनलाइज कर लेंगे। अभी के लिए ब्रिटेन इसको छोड़ना चाहता है। होता यह है कि देखिए यूरोपियन यूनियन का पार्ट होने से ब्रिटेन के ऊपर कुछ ऑब्लिगेशंस थे, ब्रिटेन को कुछ फायदे थे। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया वीडियोस में कि ब्रिटेन को फायदे कम थे और ऑब्लिगेशंस ज्यादा थे। तो ब्रिटेन चाहता था कि हम इस यूरोपियन यूनियन से बाहर निकल जाएं। अभी ब्रिटेन यूरोपियन यूनियन से बाहर निकल गया है और ब्रिटेन खुद का अपना एक बिल लेके आ रहा है जिसके थ्रू वो पूरी तरीके से यूरोपियन यूनियन से अलग होना चाहता है। लेकिन अगर वो बिल पास हो जाता है दोस्तों तो कुछ यूरोपियन इकोनॉमीज को बहुत नुकसान होगा। जैसे कि सबसे ज्यादा नुकसान किसको होगा? आयरिश रिपब्लिक को, आयरलैंड को। मैं इसका नक्शा आपको यहाँ पे दिखाई चुका हूं। ये देखिए, ये रहा नॉर्दर्न आयरलैंड जो कि ब्रिटेन का पार्ट है और ये रहा Ireland, Irish Republic, Republic of Ireland जो कि एक अलग कंट्री है, यूरोपियन यूनियन का पार्ट है। चूंकि जो रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड है इसका केवल लैंड बॉर्डर यूनाइटेड किंगडम के साथ बनता है। यूनाइटेड किंगडम पहले तो यूरोपियन यूनियन का पार्ट था, अब यूरोपियन यूनियन का पार्ट रहा नहीं है। कई बार मैं आपको बता चुका हूं। अब अगर इस तरीके का डील जो भी बिल यूके लेके आ रहा है यहाँ पे, उसके चलते अब सुनने में ये आ रहा है कि नॉर्दर्न आयरलैंड और रिपब-, आयरिश रिपब्लिक के बीच में प्रॉपर लैंड बॉर्डर आ जाएगा। चूंकि नॉर्दर्न आयरलैंड तो इंग्लैंड का पार्ट है, ठीक है। अभी इस लैंड बॉर्डर के आने के चलते लोगों की जो मूवमेंट है वो ब्लॉक हो जाएगी, प्लस आयरलैंड की इकोनॉमी को बहुत नुकसान होगा। और सिर्फ आयरलैंड की इकोनॉमी के नहीं, जो बिल बोरिस जॉनसन लेके आ रहे हैं यूके में अपने आप को ईयू से अलग करने के लिए, उससे फ्रांस को, बेल्जियम को, नीदरलैंड को, सबको बहुत ज्यादा नुकसान है। तो इस समय पे यूनाइटेड किंगडम ईयू का एक्सेस तो चाहता है, यूरोपियन यूनियन का मार्केट एक्सेस तो चाहता है, बट एक फेयर कंपटीशन को फॉलो नहीं कर रहा है। मतलब जो ब्रिटेन है वो अपने एंड के जो भी उसके वायदे हैं, अपने एंड के जो भी उसकी लायबिलिटीज है, उसको स्किप करना चाह रहा है कहीं ना कहीं। ओके, तो इसके चलते जो बाकी यूरोपियन नेशंस हैं वो नाराज हैं इंग्लैंड से। वो ये बोल रहे हैं कि जब पहले बातचीत हो गई है विड्रॉवल एग्रीमेंट के दौरान कि हम लोग अपनी ब्रेग्जिट डील को ब्रोकर करेंगे, तो आप क्यों नहीं मान रहे हो बात को? ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन का क्या बोलना है कि अगर मैंने अभी एक्शंस नहीं लिए तो ये ब्रेग्जिट डील साइन होगी नहीं, इस पर सालों बात होती रहेगी, तो वो भी ठीक नहीं है। अब इसके चलते कुछ जगहों पे प्रॉब्लम्स हो रही, जैसे Irish finance minister Paschal Donohoe क्या बोल रहे हैं, कह रहे हैं कि देखिए इतनी मुश्किल से हमारे यहाँ पे पीस आया है, हम ईयू के पार्ट हैं, अगर इंग्लैंड इस तरीके के स्टेप्स लेगा तो हमारा केवल एक लैंड बॉर्डर बनता है यूके के साथ, वो लैंड बॉर्डर भी सील हो जाएगा अगर इंग्लैंड ईयू से अलग हो गया, जो कि अभी के लिए अलग होता नजर आ रहा है, अलग तो हो चुका है बट नॉर्दर्न आयरलैंड और आयरिश रिपब्लिक के बीच के जो बॉर्डर है वो अभी के लिए खुले हुए हैं। अगर बोरिस जॉनसन जो डील लेके आ रहे हैं अगर वो पास हो गई तो ये बॉर्डर्स क्लोज हो जाएंगे। तो इस तरीके की बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रहे हैं। कुछ फाइनल न्यूएंसेस इनके ट्रेड एग्रीमेंट के, वो ट्रेड एग्रीमेंट सेट नहीं बैठ पा रहे हैं। पहले तो ये लोग एक दूसरे के पार्ट थे तो सेम कस्टम्स ड्यूटीज थी, सेम नियम कानून थे मूवमेंट के, तो भैया एक वर्किंग प्रोफेशनल्स दूसरी जगह पे जा सकते थे, दूसरी जगह के वर्किंग प्रोफेशनल्स पहली जगह पे आ सकते थे, गुड्स का मूवमेंट होता था बिना कस्टम ड्यूटी के। ओके, जो इंग्लैंड था वो बहुत सारा पैसा भी देता था यूरोपियन यूनियन को, अभी वो सब चीजें बंद हो गई हैं। यूरोपियन यूनियन चाहता है भैया हमें अपने हाल पे छोड़ दो, लेकिन इसके पूरी तरीके से निकल जाने से यूरोपियन यूनियन को तो नुकसान है ही, सबसे ज्यादा नुकसान आयरलैंड को है। तो ये सब चीजों पे बातचीत चल रही है। फाइनल अब इस पे तभी कुछ पता चलेगा जब पूरी तरीके से ये ब्रेग्जिट हो जाएगा। कैसे होगा उस समय पे एक अलग से वीडियो बनाई जाएगी। फिर बात करते हैं intra Afghan peace talks to begin now. देखिए अफगानिस्तान में जो वॉरिस फैक्शंस हैं उनके बीच में बातचीत हो गई है। जो एक मेजर वॉरिन फैक्शन है वो है तालिबान, दूसरी तरफ है अफगानिस्तान गवर्नमेंट, और टॉक्स को ब्रोकर कौन कर रहा है? यूएसए। तो US secretary of state Mike Pompeo ये गए हैं डोहा, कतर जा रहे हैं, कतर में ये सब बातचीत होने वाली है। जो अफगान निगोशिएटर्स हैं वो भी कतर पहुंच चुके हैं, जो तालिबान निगोशिएटर्स हैं वो भी कतर पहुंच चुके हैं। आप कह सकते हो कि जो निगोशिएशंस है ना, ये निगोशिएशंस यूएस ब्रोकर करवा रहा है, और इन निगोशिएशंस के चलते कुछ डॉक्यूमेंट साइन किए गए थे तालिबान के साथ। ओके, उन तालिबान के साथ साइन किए गए डॉक्यूमेंट्स को अभी लाइव नहीं किया गया। ये डॉक्यूमेंट्स डोहा में साइन किए गए थे 29 फरवरी को। एक एम है कि अफगानिस्तान में वॉर खत्म करो, तालिबान और अफगानिस्तान की नेशनल गवर्नमेंट के बीच में जो भी ताकतें हैं वो ताकतें बांटी जाएंगी, और साथ साथ यूएस अपने ट्रूप्स को अफगानिस्तान से बाहर निकाल लेगा। अभी के लिए इन पीक स्टॉक्स पे इतना ज्यादा जोर इसलिए दिया जा रहा है क्योंकि इलेक्शंस आने वाले हैं, डोनाल्ड ट्रंप दोबारा अपने आप को इलेक्ट करवाना चाहते हैं, तो मेजर इंटरनेशनल इश्यूज पे वो बहुत जल्दी पॉलिसी को स्टेबलाइज करके कुछ ऐसा कर देना चाहते हैं ताकि वो लोगों को बता सके कि देखो मैंने ये ये कर दिया है।
ठीक है, तो अब क्या होगा क्या नहीं होगा ये तो जब बातचीत होगी तभी मालूम पड़ेगा। Final article 15 killed, half a million evacuated due to US bush fires. देखिए इस पे मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। यूएस के वेस्टर्न यूएस की, खासकर कैलिफोर्निया की सबसे बड़ी बुश पावर्स, आ, ये बुश फायर्स आज तक की वाइल्ड फायर्स लगी है ना, जिसको मैंने कल के current affairs में भी कवर किया था। 15 लोगों की जान जा चुकी है, हाफ अ मिलियन लोग अपना घर छोड़ के भाग चुके हैं जो वहां पे रह रहे हैं। कैलिफोर्निया, ओरेगांव, वॉशिंगटन, हर जगह पे फैल चुकी हैं ये फाइल, ये जो फायर्स हैं। Heat waves, intense dry winds इसकी वजह है, वजह मैंने कल आपको बताई थी। इनको बोला जा रहा है ऑगस्ट कॉम्प्लेक्स फायर। ये August complex fire biggest recorded blaze है कैलिफोर्निया की हिस्ट्री में। 7,46,000 एकड़ का ड्राई वेजिटेशन पूरा का पूरा उड़ चुका है, सब कुछ जल रहा है। आप समझ सकते हैं कुछ एक ऐसा इलाका है जिसके चारों तरफ धुआं ही धुआं आ चुका है। आप इस फोटो में देखिए, सिर्फ आपको धुआं ही धुआं नजर आ रहा है, इस धुएं के पीछे की चीजें आपको नजर ही नहीं आ रही कि पीछे है क्या। इस लेवल पे फायर्स लगी हैं कैलिफोर्निया में, जीएस पेपर 1 में ये चीज आपको काम आएगी। तो अभी के लिए डिस्कशन यही खत्म होता है। Thank you for watching this video friends, इसको शेयर जरूर करिएगा। Good bye.